दोस्तों, आज मैं आपको सिखाऊंगा कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में NEFT और RTGS का फॉर्म कैसे फिलअप किया जाता है। अगर आप एक बैंक का NEFT फॉर्म भरना सीख जाओगे तो आप किसी भी बैंक का NEFT RTGS form fill up कर सकते हो कि सारे बैंकों में लगभग एक ही जैसा होता है और SBI का सिखा देते हैं, बाकी आप दूसरे बैंक का खुद ही सीख जाओगे। सबसे पहले जान लीजिए कि NEFT का जो फुल फॉर्म होता है वो क्या होता है। इसका फुल फॉर्म होता है नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र। इसका मतलब है कि इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से फंड को ट्रांसफ़र करना किसी दूसरे बैंक में। NEFT के द्वारा जो है आप एक बैंक से दूसरे बैंक में पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हो। मान लीजिए आपका SBI में अकाउंट है और आप पीएनबी में पैसा भेजना चाहते हो तो आप NEFT का हेल्प लेकर आप जो है पीएनबी में पैसा भेज सकते हो। NEFT का खासियत है कि आप आधे घंटे के अंदर ही जो है दूसरे बैंक में पैसा भेज सकते हो। इसमें कुछ चार्जेज भी लगता है, वो चार्जेज मैं आपको थोड़ा बता देता हूँ। जैसे कि एक हज़ार एक रुपया से एक लाख तक भेजते हो तो आपको चार रुपया प्लस जीएसटी, एक लाख से दो लाख तक भेजते हो तो आपको जो है इसमें बारह रुपया प्लस जीएसटी, अगर दो लाख से ज़्यादा भेजते हो तो आपको बीस रुपया प्लस जीएसटी यहाँ पर देना पड़ सकता है। लेकिन बैंक का जो कुछ चार्जेज है वो बदलते रहता है, तो इसके बारे में आपको बैंक में ज़रूर पता करना चाहिए। इसके अलावा एक इन्फॉर्मेशन ये भी दे दूं कि बैंक के माध्यम से फॉर्म को फिलअप करके जब पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं, जब आप ट्रांसफ़र करते हो तब तो ये चार्जेज आपको लगता है, लेकिन इंटरनेट banking से आप NEFT के थ्रू, RTGS के थ्रू पैसा ट्रांसफ़र करते हो तो आपको कोई भी पैसा वहां पर नहीं लगता है। मैं आपको फॉर्म को फिलअप करना सिखा देता हूं। स्क्रीन पर आप देख रहे हो कि SBI का ये फॉर्म है आपका एप्लीकेशन फॉर RTGS और NEFT, इसी तरह का फॉर्म दिखता है। कैसे फिलअप करना है मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताता हूं। ये फॉर्म है और यहाँ पर देखिए सबसे पहले जो है आपको NEFT से भेजना है तो NEFT को टिक कर दीजिए, RTGS पर भेजना है तो NEFT RTGS को टिक करना है। उसके बाद यहाँ पर डेट डाल देना है, जिस जिस ब्रांच से आप भेज रहे हो पैसे उस ब्रांच का कोड यहाँ पर आपको डाल देना होता है। उसके बाद प्लीज रिमिट द सम, जितना अमाउंट आपको भरना है वो अमाउंट न्यूमेरिक में आप यहाँ पर इसको न्यूमेरिक में आपको भर देना है, ठीक है। उसके बाद वही अमाउंट आपको जो है यहाँ पर डाल देना है आपको वर्ड में, जैसे कि वन थाउजेंड डालते हो तो वन थाउजेंड न्यूमेरिक में डाल दीजिए और यहाँ पर वन थाउजेंड ओनली लिख सकते हो इंग्लिश वर्ड में, ठीक है। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है by debiting my our account, तो आप अपना अकाउंट नंबर से जो है पैसा अगर डेबिट करवाना चाहते हो तो यहाँ पर जो है अपना अकाउंट का डिटेल्स आप डाल सकते हो, अपना अकाउंट नंबर डाल सकते हो। यहाँ पर तीन ऑप्शन है, ठीक है, ट्रांसफर ऑफ NEFT, ठीक है, अपने बैंक अकाउंट से कटवा सकते हो या फिर कैश दे सकते हो या फिर चेक से पैसा आप ट्रांसफर कर सकते हो। चेक के केस में आपको चेक नंबर वगैरह, डेट वगैरह डालना पड़ेगा। कैश देते हो तो कैश देना पड़ेगा। अगर आप अपने अकाउंट से डायरेक्ट जो है डिडक्ट करवाना चाहते हो पैसे तो आपको अकाउंट नंबर यहाँ पर डालना होगा, ठीक है। इसके बाद नेम ऑफ बेनिफिशरी, ठीक है, नेम ऑफ बेनिफिशरी में जो है यहाँ पर जिसको पैसा आपको भेजना है उसका नाम डालना है। जैसे मदन कुमार को भेजना चाहते हो तो मदन कुमार को नाम डाल देना। मदन कुमार का बैंक और मदन कुमार का जो ब्रांच नेम होगा वो आपको डालना होगा नीचे में बेनिफिशरी बैंक एंड ब्रांच में। आईएफएससी कोड में मान लीजिए कि उसका आप सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया में डालना चाहते हो तो सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया का जो है आईएफएससी कोड डालना पड़ेगा। सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया का अकाउंट नंबर जो मदन कुमार का है वो आपको यहाँ पर डालना पड़ेगा, ठीक है। इसके बाद जितना पैसा आप भेजना चाहते हो उसको वर्ड्स में लिखना है वन थाउजेंड ओनली, इस तरह से अगर एक हजार एक हजार रुपया भेज रहे हो। उसके बाद आप जो है अमाउंट जो है न्यूमेरिक में यहाँ लिख दीजिए। चार्जेज, चार्जेज जो भी आपका लग रहा है, जितना अमाउंट भेज रहे हो उसके अनुसार बैंक से कंफर्म करके चार्जेज लिख दीजिए। और जो अमाउंट और चार्जेज मिला के जो टोटल होता है वो टोटल आपको यहाँ लिखना है। मान लीजिए पांच रुपया लगना है तो एक हजार रुपया पांच रुपया आप एक हजार पांच रुपया यहाँ पर लिख दोगे, ठीक है। उसके बाद जो पैसा भेज रहा है, मान लीजिए मैं भेज रहा हूं तो मैं अपना नाम लिखूंगा Abhishek Anand, मैं अपना एड्रेस लिखूंगा यहाँ पर, मैं अपना मोबाइल नंबर डालूंगा या फिर टेलीफोन नंबर डाल दूंगा, ठीक है। और यहाँ पर डेट डाल देना है। यूटीआर नंबर जो होता है ये आपका बैंक देगी, ठीक है। यूटीआर नंबर ट्रांजेक्शन करने के बाद बैंक देगी, उसका डेट भी यहाँ पर आपको डला जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आप अपना सिग्नेचर कर दीजिए, ठीक है। इसी तरह से इस साइड में देखिए, इस साइड में भी भरना जरूरी होता है। उसी तरह से ब्रांच, जिस ब्रांच से आप पैसा ट्रांसफर कर रहे हो वो डेट, उसके बाद एक हजार कर रहे हो ना रिसिप्ट, तो एक हजार रुपये डालोगे। फ्रॉम Abhishek Anand, मैं डाल रहा हूँ पैसा इसलिए मैं अपना नाम लिख देता हूँ, ठीक है। उसके बाद वही है आपका, आप अपने अकाउंट से कटवाओगे या फिर कैश या फिर चेक, जो भी ऑप्शन सेलेक्ट करना है सेलेक्ट कर लीजिए। उसके अनुसार अपना जो है ना यहाँ पर डिटेल डाल दीजिएगा, ठीक है। उसके अनुसार अगर अकाउंट से करना है तो अकाउंट डिटेल से आप डाल दीजिए अपना, ठीक है। नहीं, ये यहाँ पर देखिए, माफ कीजिएगा, यहाँ अकाउंट नंबर उसका डालना है जिसमें पैसे आप ट्रांसफर करना है। जैसे कि मदन कुमार को कर रहे हो ना, तो उनका अकाउंट नंबर डालना है, उनका एफसी कोड डालना है, ठीक है। अपना वाला मत डाल देना यहाँ पर। बेनिफिशरी बैंक और ब्रांच, मदन कुमार का जो सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया है उसका बैंक का नाम और ब्रांच का एड्रेस जो है आपको यहाँ डाल देना है। अमाउंट कितना है आपका, एक हजार रुपये, ठीक है, वो डाल दीजिए। चार्जेज जो लगेगा वो पता करके डाल लीजिए और दोनों मिला के जो टोटल होता है वो डाल देना है, ठीक है। और जो यहाँ पर रुपीज है आपको यहाँ पर वर्ड्स में लिख देना है। यूटीआर नंबर जो है बैंक आपको वहां पर दे देगा, आपको कुछ नहीं करना है। और फिर जो है आप ये ये भाग जो है आपको बैंक जो है वापस वहां पर लौटा देगा। ठीक है, तो इस तरह से यहाँ पर इसको फॉर्म को आपको फिलअप करना है, RTGS हो या फिर NEFT हो। ये मैंने SBI का आपको सिखा दिया है। किसी भी बैंक का NEFT फॉर्म फिलअप करोगे तो यही सब डिटेल वहां पर भी फिलअप करना होता है, कोई यहाँ पर जादू नहीं है कि दूसरे बैंक का दूसरा होगा। ठीक है, सारा डिटेल अगर ये सीख गए आप तो आप किसी भी बैंक का NEFT या RTGS form fill up कर सकते हो, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। Thank you.